Welcome dear students, आज इस वीडियो में हम the lost spring के पार्ट टू के बारे में पढ़ेंगे, उसका Revision करेंगे। इस चैप्टर को अनीस जंग ने लिखा है। ये पार्ट फिरोज़ाबाद में रहने वाले मुकेश नाम के एक बच्चे की कहानी है, जो कि काफ़ी गरीब है। अनीस जंग ने फिरोज़ाबाद में रहने वाले लोगों के बारे में बताया कि वो अधिकतर लोग क्या काम करते हैं। Every other family in Firozabad is engaged in making bangles. कि फिरोज़ाबाद में रहने वाले हर व्यक्ति लगभग जो है वो बैंगल मेकिंग, चूड़ी बनाने का कार्य करता है। None of them know that it is illegal for children like him to work in the glass furnaces with high temperatures. किसी को ये बात नहीं पता है कि मुकेश जैसे बच्चे को ग्लास फर्नेस में, ग्लास फैक्ट्री में काम करना इलीगल काम है, ये गैर कानूनी है, जहाँ पर इतना ज़्यादा हाई टेम्परेचर में ग्लास को पिघलाया जाता है। They slog their daylight hours, often losing the brightness of their eyes. Anees Jung ने इस चैप्टर की शुरुआत में हमें यह भी बताया है कि ये बच्चे, ये लोग दिन भर बहुत कड़ी मेहनत करते हैं। स्लॉग their daylight hours, इसका मतलब है कि दिन भर जो है बहुत कड़ी मेहनत करते हैं और इस कड़ी मेहनत का नतीजा यह निकलता है कि बहुत जल्दी ही, बहुत यंग एज में उनके आंखों की रोशनी चली जाती है। कैसे चली जाती है? क्योंकि वो बहुत हाई टेम्परेचर ग्लास फर्नेसेस में काम करते हैं। दूसरी जो है मुकेश इस बार अपने बारे में बताता है। Here in Firozabad all people of my community are engaged in bangle making for many generations. कि हमारे यहाँ फिरोज़ाबाद में जनरेशन टू जनरेशन, कई जनरेशन से लोग केवल बैंगल मेकिंग का काम करते आ रहे हैं। I don't want to do that, मैं ये काम नहीं करना चाहता। I want to be a motor mechanic and car driver. मैं एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता हूँ या कार ड्राइवर बनना चाहता हूँ। उसके बाद अनीस जंग मुकेश के साथ उसके घर गई जहाँ पर वो रहता था। अनीस जंग ने उस लोकेशन को, उस जगह को कुछ इन वर्ड्स में डिस्क्राइब किया है। Crumbling walls, wobbly doors, no windows, crowded with families of humans and animals coexisting in a primeval state. इन लोगों के घर जो हैं काफ़ी टूटे फूटे से हैं, झूलते हुए दरवाजे हैं जिनमें खिड़कियां नहीं हैं, काफ़ी भीड़ भाड़ वाली जगह है। यहाँ पर आदमी और जानवर, जैसा कि आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं, इन कंडीशंस में ये साथ में रहते हैं। Coexisting in a primeval state, ऐसा लगता है वो बहुत प्राचीन काल के किसी अमानवीय व्यवस्था में रह रहे हैं।
उसके बाद मुकेश के घर में जाने के बाद अनीश जंग ने जो बातें ऑब्जर्व की, जो देखा, वो इस तरह से बताया है कि दादी ने, भाभी ने या उसकी जो बहन है, उन लोगों की इस पूरे अपने लाइफस्टाइल के बारे में क्या ओपिनियन है। दादी ने बताया मुकेश की कि it is his karma, his destiny, can a God given lineage ever be broken. कि ये तो हमारा कर्म है, ये तो हमारा डेस्टिनी है, ये तो हमारा, हमें ऐसा ही भगवान ने लिख करके भेजा है, ये तो हमारी जो किस्मत में भगवान ने लिख के भेजा है कि हमें चूड़ियाँ बनानी है, शीशे का काम करना है। क्यों? क्योंकि bangle making supports life, know nothing except bangles. उसकी जो दादी हैं, ग्रैंड मदर हैं, मदर हैं, सबने ये बताया कि हम इस बैंगल मेकिंग के अलावा कोई दूसरा काम नहीं जानते हैं, क्योंकि इससे हमारी लाइफ को सपोर्ट मिलता है। फूड इज़ इम्पॉर्टेंट, एक वक्त सेर भर खाना भी नहीं खाया। ये उसकी दादी ने बताया कि हमें तो एक मीटिंग सफिशिएंट खाना भी नहीं मिला है पूरे जीवन में, तो हमें अगर इस काम को करने से थोड़ा भोजन मिल जाता है तो हमारे लिए ये काम ठीक है। शेल्टर इज़ इम्पॉर्टेंट. बहुत से लोग इतने गरीब हैं कि उन्होंने अपना घर तक नहीं बनाया है, वो झोपड़ियों में रहते हैं, बहुत टूटे फूटे घरों में रहते हैं। मेरे घर में ये बहुत बड़ी बात हुई कि all I have done is make a house for the family to live in. इस चूड़ियों का काम करके, इस चूड़ियों के प्रोफेशन में रह करके कम से कम हम लोगों ने अपना घर छोटा सा पक्का बना लिया है, और ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। हमारे पूरी दुनिया में रोटी, कपड़ा, मकान, फूड, शेल्टर एंड क्लॉथ, अगर ये तीन चीज़ें मिल जाएं तो आदमी का लाइफ सेटिस्फाइड हो जाता है। तो इनको जो है शेल्टर भी मिल गया, फूड भी मिल गया और कपड़े भी इनको मिल जा रहे हैं ये काम करके, तो इस काम को ये लोग छोड़ना नहीं चाहते हैं। बट मुकेश छोड़ना चाहता है। क्यों? क्योंकि लोगों की आंखें जो है इसमें ख़राब हो जाती हैं, बहुत यंग एज में उनकी आंखें चली जाती हैं, अंधे हो जाते हैं लोग, इसलिए वो एक इस काम को नहीं करना चाहता है। इसके बाद इन्होंने डिफाइन किया है अनीश जंग ने कि ये लोग जो है एक विशियस साइकिल ऑफ कस्टम में फंसे हुए हैं। अनीश जंग ने बताया कि मुकेश की एक बहन है, बहुत छोटी यंग एज की है, उसका नाम है Savita. Savita, a young girl in a drab pink dress, sits alongside an elderly woman soldering pieces of glass. वो जो है बैठी हुई छोटी सी बच्ची जो है वो चूड़ियों को सोल्डरिंग कर रही है, उनको जोड़ रही है, उनको राउंड सर्कल में डाल रही है।
I wonder if she knows the sanctity of the bangles she helps make. Anees Jung को आश्चर्य हुआ कि क्या ये जानती होगी कि इन चूड़ियों की क्या वैल्यू है। इनका इस्तेमाल जो है बहुत पवित्र काम में होता है, सुहाग से रिलेटेड है। क्या इस बच्ची को उसकी वैल्यू का पता होगा कि इन चूड़ियों की क्या वैल्यू है? She will then become a bride like the old woman beside her who became one many years ago. और ये जो लड़की है, छोटी बच्ची है जो सविता है, एक दिन बहुत कम उम्र में जो है वो शादी हो जाएगी उसकी, वो बहू बन जाएगी और अपनी दादी, अपनी माँ और अपनी भाभी की तरह जो है वो भी घर में बैठ करके घूंघट निकाल करके चूल्हे के धुएँ में खाना बनाना शुरू कर देगी और बहुत जल्दी ही उसकी आँखें भी ख़राब हो जाएंगी, क्योंकि वो बैंगल फैक्ट्री में she still has bangles on her wrist but no light in her eyes. वो भी अपनी दादी, अपनी माँ की तरह ही बैंगल फैक्ट्री में काम करती रहेगी और धीरे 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 उसकी आंखें भी ख़राब हो जाएंगी। तो ये कस्टम का एक जो है विशियस साइकिल है। बहुत कम उम्र में शादी हो जाना, धुएं वाले चूल्हे वाले घर में खाना बनाना घूंघट लगा करके, उसके बाद जो है कम उम्र में ही बैंगल फैक्ट्री में काम करने शुरू कर देना और बहुत जल्दी अंधा हो जाना, आंखों पे चश्मा लग जाना, ये सब चीज़ें जो है कस्टम का पार्ट हो जाएंगी। ये विशियस साइकिल है, एक जहरीली चक्रव्यूह है, ये जहरीला चक्रव्यूह है जिसमें ये लोग फंसे हुए हैं। फिर बताया अनीस जंग ने कि ये लोग जो हैं फिरोज़ाबाद के, ये vicious cycle of bureaucracy and politics में भी फंसे हुए हैं। कैसे? क्योंकि वो लोग जो ऑफिसर्स हैं उनसे ब्राइब लेते हैं, घूस लेते हैं, उन लोगों को पैसे कमाने के बदले, उनको अवसर देने के बदले उनसे पैसे लेते हैं। जो पॉलिटिशियंस हैं वो इनको धोखा देते हैं, वो अपने पैसे कमाने के लालच में पड़े रहते हैं, वो इन लोगों का कोई भला नहीं सोचते हैं। फिर बताया कि जो पुलिस वाले हैं वो भी इनका केयर नहीं करते हैं, वो भी केवल जो है अपना लाभ देखते हैं। Even if we get organized, we are the ones who will be hauled up by the police, beaten and dragged to jail for doing something illegal. Mukesh ने बताया कि अगर हम कोशिश करते हैं, अगर हम यूनियन भी बनाते हैं, हम एकजुट होने की कोशिश करते हैं, तो ये जो ऑफिसर्स हैं, ये जो साहूकार्स हैं, ये जो नेता हैं, ये जो लीडर्स हैं, ये जो मनी लेंडर्स हैं, जो पुलिस हैं, ये हमको जो है गलत गलत कामों में फंसा देते हैं, मारते हैं, पीटते हैं और अंत में जेल में डाल देते हैं कुछ झूठे इलीगल कामों में फंसा करके। तो ये भी जो है एक स्पाइरल विशियस साइकिल है जिसमें कि ये लोग फंसे हुए हैं। A spiral that moves from poverty to apathy to greed and to injustice.
इस विशियस साइकिल से क्या पैदा होती है? गरीबी पैदा होती है, poverty to apathy. Apathy means किसी का हमारे लिए कोई ध्यान नहीं रहता है, कोई हमारे लिए चिंता नहीं करता है, कोई हमारी केयर नहीं करता है। टू ग्रीड, इसके बाद इन लोगों का लालच जो है बढ़ता जाता है। ये जो अधिकारी हैं, मनी लेंडर्स, साहूकार हैं, पॉलिटिशियंस हैं या फिर पुलिसमैन हैं, इन लोगों का जो है लालच बढ़ता जाता है और अंत में हम लोग इनजस्टिस के, अन्याय के शिकार हो जाते हैं। ये पिक्टोरियल नोट है इस चैप्टर का, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि ये लोग जो हैं फिरोज़ाबाद के, custom, politics, bureaucracy, corruption, poverty के विशियस साइकिल में फंसे हुए हैं और ये लोग होपलेस पीपल में कन्वर्ट हो चुके हैं। इनके अंदर कोई भी इच्छा बाकी नहीं है, इनके अंदर कुछ उम्मीदें बाकी नहीं हैं, इनके लिए कोई अपॉर्चुनिटी बाकी नहीं है और ये लोग जो है बहुत दुखी जीवन जी रहे हैं। Thank you very much. If you have any questions, please mail me at nityanandesh dot V N S at gmail dot com for the clarification of your doubts. Please subscribe, like, share and comment on this video. Thank you very much.